हाई देयर यह वर्चुल युनिवर्सिटी की फाइनल ट्रम प्रिपेशन सीरीज की वीडियो है कम्प्लीट सीरीज इस चैनल के उपर अप्लोड की जा रही है और आज की वीडियो के अंदर आपको CS609 सिस्टम प्रिग्यामिंग के फाइनल ट्रम के की लिए तो इसमें सबसे पहला है कि इच एड्रेसिबल यूनिट का यूनिक कॉंबिनीशन होता है किसका सबसे इड्रस के तौर पर वह वह फिजिकल एड्रस उसके बार ही कि फस्ट क्लस्टर पहला क्लस्टर एं यूजर डेटा इस नमबर होता है in a fat based system so इसका जवाब है two उसके बाद यह के bios services understand dash जवाब है LVA उसके बाद यह के the first cluster number of a file can be found in the first cluster number होता है file का वो पाया जा सकता है कि इसके अंदर इंवे से FCB उसके बाद यह के the size of fsinfoblog is the size fsinfoblog का वो इंवे से क्या है 512byte उसके बाद यह के in ntfs first dash entries are reserved ntfs के अंदर first कौन सी entries यह कितनी entries reserved होती है 16 उसके बाद यह के in memory map of first mb memory map first mb of ram का the first dash is called conventional ram first 640 kb is called conventional ram उसके बाद यह के in memory map of first mb memory map के अंदर first mb of ram के the higher dash is called system memory the higher 384 kb is called system memory उसके बाद यह the dash of boot block constitutes of bpb the data part of boot block जो data part इसके बाद इसके बाद इसके बाद यह के जाता है इसको यूज के जाता है किया जा सकता है partition information chunk इस हर जो partition information chunk है वो है 16 bytes long and the last 2 byte at the end of the partition data table data is the partition table signature whose value should be value होनी चाही क्या dash indicating that the code part contains well executable code इसके जवाब है डबल डबल 5 उसके बाद यह के service 21H slash 52H service returns the address of dose internal data structure in ES BX dash behind the address returns lies the 4 address of the first mcb in memories के राब है 4 bytes उसके बाद यह के 80386 can have dash register control किते register control हो सकता है 4 उसके बाद यह the partition table uses the dash extended service partition table जो है वो यूज कता है dash extended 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 service उसके बाद यह के using the dash entry यूज करना डश इंट्री and the f2 we can access हमआद एक्सक कर सकते है the contents of file वो है root directory उसके बाद यह के control information is file in file the control information file के अंदर is maintain maintain के जाता है using disk को अबरेदों effe क्या होगा होगा रहता है अन्ट अ इंदर pee क्यों सा इंदर्ट ले-देश राइबर तोस द्राइबर यह राइबर होतेने काँ सा data infrastructure वो है एंटी एफस उसके बाइद है कि डैश कलेक्शन और कंटेजियस ब्लॉक्स इन में से कौन साप्षिन जो है वो क्लेक्शन है कंटेजियस ब्लॉक्स का वह क्लस्टर उसके बाइद है कि डैश यूस्टू डिटरमाइन इन मैं से किसको इसको इस्तमाल किया तहूए क्या जाता है अमांट कंवेंशनल मैमोरी इंटर प्रशेस का सर इन बाइट ब्रोसेसर और के साथ किलो बाइट में वह है इंटीजर 12 है उसके बाद ये के अबित नमबर डैश व्यूद नमबर डैश जो है और को प्रोसिसर इन रौल वर्ट के लो को इस इस धी इंटरॉप्ट एनेबल फ्लेग सो इसके राब है सेवन उसके बाद यह तो डिस्टिंगिश 486 विद पेंटियम सीप्यो आईटी टेस्ट इस यूज तो यह फोल्स है यह उसके बाद यह प्रैक्टिकली डैश एंट्रीज आर दियार इन एफटी थर्टीटू सो प्रैक्टिक ZB stands for यह एक अब्रिवेशन इसके फुल फॉर्म है बाइस पैरेमेटर ब्लॉक उसके बाद यह के जो इंपूर्ट करेक्टर की बॉर्ट इंपूर्ट करेक्टर जो स्कें कोर्ड इस रिसीट एट डैश कोर्ट 30च इस ती एच यह यह नकी जो पहला ऑप्शन है उसके बाद option जो है वो करेक्ट है उसके बार कि कीबोर्ड यूजिस पोर्ट ऐस डैश डैश ऐस स्टेटस पोर्ट इसके जवाब इसके बार यह के minimum maximum possible entries in FAT 12 आज जो maximum possible entries है वो कितनी है 4096 उसके बार कि disadvantage of FAT 32 इस वो क्या है very large table उसके बार यह के what will be the value of the word located at 1FH in DPB when number of free clusters on drive is not known क्या value होती है word की जो के locate करता है 1FH के उपर DPB के अंदर जब number of free cluster के driver के उपर known नहीं होते वो है डेबल एफ डेबल एफ एच उसके बार यह कि jump code part contains dash bytes in boot block jump code part जो है वो contain करता है dash bytes बूट ब्लॉक में वो है three उसके बार यह कि operating system name contains dash bytes in boot block इसके जबाब है eight bytes in boot block उसके बार यह के file can be dash viewed as organization of data वो है फाइल को जो है वो डेश तरीके से वीव किया जा सकता है as organization of data वो है logically उसके बार यह कि file can be dash viewed as collection of cluster or blocks वो है physically file can be physically viewed as a collection of cluster or blocks उसके बार यह कि cluster number can also be referred as dash as block number cluster number को refer किया सकता है block number के तौर पर भी true है false है false है उसके बार यह कि what will be the value of dl register क्या value of dl register की when we are accessing जब हम access कर रहे हैं c drive using undocumented service 20h 21h by 32h इसका राब है 3 उसके बार यह के the directory structure of dose is like directory structure है dose का वो किसकी तरह है इन में से 3 उसके बार यह के control information about file control करना information जो है file के बार में maintain maintain के जाता है using fcb उसके बार यह के when lsn is equal to zero it means जब lsn जो है वो बराबर यह zero के इसका बता भी यह क्या है first block of the logical drive उसके बार यह के effective t32 के अंदर lower dash bits are used इसके बार बार यह उसके बार यह के dash is relative address with respect to the start of logical drive वो है lsn उसके बार यह के practical limit of blocks per cluster is practical limit है blocks की per cluster वो क्या है 64 blocks per cluster उसके बार यह के highest capacity physical capacity of the disk जो highest capacity physical capacity है डिसकी according to IDE interfaces वो क्या है 127 GB उसके बार यह के partition table can be read partition table को read किया सकता using the extended dash services वो है 13h उसके बार यह the keyboard device writes a code or code 0xfa on the port of 60h to indicate the indicate that the byte has been received properly उसके बार यह के a single dma can transfer dash operands to and from memory in a single bus cycle so इसका answer है 8 bits उसके बार यह के in FAT is 12 to calculate the address calculate करने के लिए address or offset from index we need to multiply it हमें जवद होती इसको multiply करने की किसके साथ 3 by 2 तो यह थी आज की वीडियो आपको अगर इस बार में कोई confusion है खास्तों पेसमें कोई mistake दिखाई दे नीचे comment कीजिए और इस फाइल को निचे description box में दिएकर लिंक साथिल कर सकते है लिगन अगर आपको लिंक न दिखाई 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 लाब निचे comment कीजिए और इस पूरी सीरिस को देखने के लिए सब्सक्राइब कीजिए बेल इकन को पर क्लिक कीजिए